हाई फ्रेंड्स पीके स्टूडियो कोटा में एक बार फिर से आपका स्वागत है तो आज मेरे पास है यहां पर निकॉन का D300 केमरा और इसमें मेरे पास जो किट लेंस लगा हुआ है 5.6 अपेचर का 18.5 लेंस है किट लेंस जो आता है वह है आप जरूरी नहीं है कि D300 केमरा ह आपका कोई सा भी केमरा हो SLR-O DSLR-O आपका 18.5 अगर लेंस है तो उसमें आप बलर फोटू कैसे ले सकते हैं तो इसी टोपिक के उपर आज मैं बात करने वाला हूं और आपको सिखाने वाला हूं कि आप 18.5 लेंस में बलर फोटू कैसे लेंगे तो फ्रेंड्स वीडियो अ तो चलिया फ्रेंड्स आज की वीडियो शुरू करते हैं तो फ्रेंड्स आप अगर 18.5 लेंस में बलर फोटू लेना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको तीन चीजों का विसेश तोड़ से ध्याम रखना है आपकी शटर स्पीड क्या है अपेचर क्या है और ISO क्या है ये ती तीन चीजें ऐसी है इनके बिना फोटोग्राफिय कोई नहीं कर सकता फोटोग्राफिय में समसे इंपोर्टेंट भाग और खेल इन तीन चीजों का है और उसके बाद आता है वाइट बेलेंस तो अगर आपको वाइट बेलेंस के बारे में जानना है तो मेरे चैनल पर आइसो अपेचर और शटर स्पीड इनको आपको विशेज तोर से समझना है तो मैं आपको पास से समझा देता हूं कि किस तरह से आपको आइसो रखनी है किस तरह से आपको शटर स्पीड रखनी है और किस तरह से आपको अपेचर रखना है और किस उसके बाद आप बलर फोट यहां पर आप मेरे सामने देख सकते हैं, यहां पर जो ISO है, आपको जो subject है, उसके according set कर लेनी है, कि आपकी कितनी ISO पर photo clear आती है, जैसे light, dark, या medium, जो इसी आपको रखना है, वेसी आप यहां पर set कर सकते हैं, उसके बाद जो aperture है, यहां पर मैंने 5.6 लिया है, क्योंकि जो जो quality है, उसमें sharpness की जो कमी है, वो आ जाएगी, तो यहां पर मैं 5.6 aperture रखता हूँ, और आप यहां पर देख सकते हैं, अगर आप blur photo लेना चाहते हैं, जो speed मैंने 80 रखी हैं, यहां पर अधिकतर जो लोग हैं, या photographer हैं, वो जादा तर 125 रखते हैं, तो यहां पर मैंने जो speed है, वो 80 रखी है, अगर आप tripod पर camera लगा कर photo shoot कर रहे हैं, तो आप 80 से कम भी कर सकते हैं, तो उसमें और कापी अच्छे आपकी जो photo है, वो blur आएगी, तो यहां पर मैं 80 speed और 5.6 aperture और 200 ISO पे आपको एक photo क्लिक करके दिखाता हूँ, कि आप 18-15 lens से किस तरह से blur photo ले सकते हैं यह setting आपको रखनी है, तो आइए मैं आपको दिखा देता हूँ, तो friends आपके सामने जो मैंने setting थी वो रख लिए, आप देख सकते हैं, मैंने 80 तो speed रखी है, और 200 ISO रखा है, और 5.6 मैंने lens के according aperture रखा है, यहां पर आप ISO कम ज्यादा कर सकते हैं, आपके subject के क्लेटी के photo डल लेना है, light लेना है, कैसा लेना है, उस हिसाब से आप ISO रखना है, तो अब मैं आपको 18.5 lens में blur photo लेके दिखा देता हूँ, इसके लिए भी मैं आपको एक tips और बताने वाला हूँ, जो किसी को पता नहीं है, तो भाईया आप आजाएए, यह भाईया हमने बुला लिये हैं, यहां पर मैं एक चीज आपको decide करवा देता हूँ, आपके पास कोई सा भी camera हो, आपके camera से, यहां से lens के यहां से, आपको 10 feet की दूरी subject को लेनी है, और blur background लेने के लिए, 10 feet पीछे उसका background होना चाहिए, तो आपका subject 10 feet बाद और subject के 10 feet बाद आपका background, और यहां से मैं आ एक photo किलिक करके दिखा देता हूँ, तो आप इस चीज का विशेश तोर से ध्यार रखे, तो आपके सामने में एक photo यहां पर किलिक कर लेता हूँ, आप अभी display पे देख सकते हैं, मैंने एक photo किलिक किया है, तो आप देख सकते हैं, मैंने कितना अच्छा photo यहां पर किलिक कि एक फोटू मैं आपके सामने यहां पर क्लिक करके और दिखा देता हूं कि किस तरह का फोटू आपको देखने को मिलता है। तो आप यह दूसरा फोटू भी देख सकते हैं कि कितना अच्छा फोटू आया है और बलर भी आया है। में स्पीड 80 इस फोटू आया है और सबजेक्ट की जो दूरी है हमने 10-1 subject की दूरी रखी और उसके बाद हमने बेंग रांड की जो दूरी है वह भी 10 프िट रखी है। इस वज़े से यह अपना फोटो ब्लर आया है, दूसरी चीज हमें याद रखनी है, वह स्पीड रखनी है 80, अगर आपका हाथ सेख नहीं होता है, तो आप इससे और अच्छी ब्लर फोटो भी ले सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको स्टेंड यूज करना पड़ेगा, जो ट्राइपोड होता है, उस पे केमरा रखना पड़ेगा, और सब्जेक्ट को 10 फिट दूरी पे, फिर बेग्राउंड 10 फिट दूरी पे, उसके बाद आप फोटो लेंगे, इससे भी अच्छा ब्लर फोटो आजागा, तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इतना है ता, वी जेहिन, जेवारत, बंदे मातरम